मैं भारती आपको स्वागत करते हूं हमारे चैलेंग में पिछली वीडियो में मैंने सूट की कटिंग बताई थी आप इस वीडियो में मैं आपको सिलना बताती हूँ चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं कि फ्रेंड हमने इस पर पट्टी लगा लिए अब इसके हम चारों तरफ इसकी कटिंग कर देते हैं हमने इसकी कटिंग कर दिये अब इस पर छोटे-छोटे हम कट लगा देते हैं इसको फॉल्ड करके और इसके सिलाई चला देने हैं कच्ची अब इसका गला त्यार हो गया है यहां से इस तरीके से हमें पिछे का गला भी त्यार करना है उसकी भी पट्टी लगा लेते हैं इस तरह पकड़के इन पर शिलाई चला दें पूरी पट्टी जोड लिए हां से अब इसको हमें इस तरीके से पकड़ना है और इसके उपर रखे हां से इसको लगा लिए है इसमें चारो तरफ अब हमें क्या करना है इस तरीके से इस कप्ड़को पकलना है यहां से पट्टी के को और ऐसे नखुन के मदश सीधा कर लेना इसको ऐसे इसको एसे सीधा कर लेना इसको आई फॉर्ड करना है इसको और इस पर भी हमें कच्ची सिलाई लगा लेने लिए देखिए हमने इस पर भी सिलाई लगा लिए चारो तरफ अब हमें दोनों पार्ट जोड लेने यहां से पकड़ केश को यहां पर रख देना है और इस तरीकेस पर सिलाई चला लेनी है हमने श्लाई लगा लिएए, अब हमें इसको इस तरीचे से पकड़के ऐसे फोल्ड करना एक तरब और इसको फिर ऐसे दबा देना एक आए ऐसे करके इसको इस तरीचे दबा देना है तो क्या है हमारी जो अंद्रे के पट्टी इसके उपपर आजेगी और हमारे गले में भी उपर से फिनिशिंग आवेगी यहां से अब हम इसे फिर कच्ची से लाई कर देते हैं देखिए हमारा पीछे के पाट का गला है और यह आगे का दोनों हमने यह जोड लिये हैं am charges अब इसी तरीके से हमें इधर का भी जोड़ना है यह जोड मैं हमनेगे क्या करना है को अब हमने क्या कर्ना है इसमें फिटींग कर निसान लगाना अब हमने जब करी है इसकी स्टैंप पे मर में लिखाएता आप ऐस दोने को पकड़ना है और इस तरीके से दोनों पल्ले में लाने रहे हैं मैं इस तरीके से ऐसे और इसको ऐसे सीधा करने में आज़े हैं जो हमारा चौक का निसान है वो इसके उपकर बिल्कुर सीधा निसान डालते हैं इसी तरीके से इसको फॉल्ड कराते हैं इधर को भी यही निसान आगया हमारा तो इस बिल्कुर हमारा फिटिंग का निसान है अब हम इस पर सिलाई लगा लेते हैं फिटिंग की अरे फिटिंग की सिलाई लग गी है इस तरीके से हमें इस साइड भी लगानी है कäreकर रहे हमें क्या करना है सबसे पहले बाज्व की नीचे की मोरी हमें फॉल्ड करनी है इस तरिके से है क्लें हमें आदा Pier 4 पूलक से फिर हमें 1, List वी मोरना से और श्केठीक अग फॉल्ड करते हैं तो इस त्रिगे से हमने नीचे कच्छी सिलाई लगा लिए इसको फोल्ड करके अब हम इसके फिटिंग की निसान लगा लेते हैं हां से आर मोल के हां से सूट के आर मोल से हमें बाजू का आर मोल मिलाना है इस त्रिगे से और यहां पर हमें एक निसान लगा देना है हमें दोनों जॉम्हों पकड़ना है और हमें दोनों को मिलाके इन पर चारो तरफ शिलाई चला लेए देखे फ्रेड हमने ये दोनों बाजू लगा दिये हैं आपर सब कुछ हमारा रैडी हो चुका है अब हमें क्या करना है अब हमें ये आगे का तो हमारा मुडाई हुआ है क्योंकि इसमें डिजाइन था बॉर्डर लगी भी थी अब हमें पीछे का चार्क मोड़ना है इस तरीके से मोड़ देते हैं इसको मोड़ के और इसको फोल्ड कर देंगे और इसको हम पीजर से भी ऐसे इसका चार बना देंगे वो आप दिखा रहे हैं आपको सिलाई करके देखे फ्रेंट नीचे का हमने डेड़ अंची का मारजन दिया था तो इसलिए हमें आदा इंची पहले मोड़ना है और एक इंची बाद में मोड़ना है फॉल्ड के लिए और हमें इस पे सिलाई चला ले दिया अपके फ्रेंट अपने पीछे के पल लेके चाक मोड़ लिया इस तरीके से फॉल्ड करके यह आगे का पीछे का हमारा बराबर हो गया नीचे से लैंत में से अब हमें क्या करना है अब हमें यह साइड की चाख मोड़ने हैं इस तरीवे से पकड़ना है आधा हिंची दबाना है फिर एदीड़ हिंची के हमें चाख बनाने हैं देखे फ्रेंड हमने इसके दोनों तरब से चाख मोड लिए हैं यह हुमारा शूप चाख मोड़ के रैड़ी हो चुका है है एक बार हम आपको डंग से लिखा देते हैं इसको रेडी करके हमारे सूट बन के रेडी हो चुका है आप भी बनाईये ट्राइब कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर हमारे वीडियो अच्छी लगे तो ज्यादा ज्यादा लोगों को शेर करिए धन्यवाद कर दूब को रोगों को만 दोब कर दोब कर दो सकता हैं इसको चैनल को वीडियो इसको ढे बनाईये वीडियों को से लिए में ज्यादा ढाईये कोदों को सब्सक्वादा जिए एक फिर तो